हेलो एवरीवन, आज है 12 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IREDA के बारे में। देखिए, हाल फिलहाल की लिस्टिंग है और लिस्टिंग होते ही बड़ी आग यहाँ पर देखने को मिली थी, खूब धमाल मचा था इसने, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये कंसोलिडेट कर रहा है। हालांकि एक सौ तेईस रुपए का इंट्राडे के लेवल पे गया था, उसके बाद गिरावट लगातार दिखाई, डबल डिजिट में भी गया, बाद में फिर से तेजी आई और पिछले कुछ टाइम से जनवरी से कह लो, इस साल से ही कह लो कि ये एक सौ एक और एक सौ पाँच रुपए के बीच में झोले खा रहा है। न तेज़ी है ना ही गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है, जबकि बाजारों में खूब तेज़ी है। जनवरी महीने में बाजारों में खूब तेज़ी आई है और यहाँ पर तेज़ी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी ये बहुत ज़्यादा दौड़ तो चुका ही था। बत्तीस रुपये का इसका आईपीओ प्राइस था, पचास रुपये पर खुला था ये और, और एंड ऑफ the day साठ रुपये पर क्लोज हुआ था। उसके बाद पैंसठ पे गया अगले दिन और कुछ दिन वहाँ पर रहा ये, पाँच छः दिन रहा वहाँ पर, और उसके बाद जब फटा तो ऐसा फटा कि एक सौ तेईस तक ये रुका ही नहीं। बाद में जब गिरावट आई तो लगातार गिरा भी था, सत्तानवे पर आया, फिर तेज़ी आई और जनवरी से अगर आप देखोगे तो एक सौ एक और एक सौ पाँच रुपये के बीच में है। एक्चुअली में ग्रोथ नहीं है देखा जाए, जबकि बाजार में अच्छी तेज़ी है। आईआरएफसी अगर आप देखोगे इसके मुकाबले तो भाई साहब जनवरी में आईआरएफसी ही खूब भागा है, सौ रुपये से एक सौ तेरह पे गया। एक्चुअली में पिछले तीन दिनों में यहाँ पर बड़ी तेज़ी देखने को मिली है आईआरएफसी में, सौ रुपये से एक सौ तेरह पर पिछले तीन दिन में आईआरएफसी का शेयर गया है। यहाँ पर वो तेज़ी नहीं है। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो भैया तेज़ी तो है यहाँ पर, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन अभी ये जिस लेवल पर बैठा है ना, देखो वैल्यूएशन के हिसाब से महंगा डेफिनेटली हो चुका है ये, और अच्छी रफ्तार में अगर ये नहीं भाग रहा है तो जब बाजार में एक प्रॉफिट टेकिंग आएगी तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको करेक्शन देखने को मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे। कंपनी का अगर आप बिजनेस देखोगे तो भैया पोर्टफोलियो इनका लोन का ही है। कंपनी लोन बांटने का काम करती है ये, और किन को लोन बांटती है? उन कंपनियों को जो रिन्यूएबल एनर्जीज में काम करते हैं। इनके लोन पोर्टफोलियो का तेईस परसेंट जो हिस्सा डेडिकेट है वो भैया विंड पावर, विंड एनर्जी में है अभी के लिए, तीस परसेंट सोलार में है, हाइड्रो में तकरीबन बारह परसेंट का है। धीरे धीरे ये चेंज भी होगा, ठीक है। तो लोन डिस्ट्रीब्यूशन करने का काम कंपनी कर रही है। अभी हाल फिलहाल में इन्होंने पैसा भी रेज करा है, बॉन्ड के थ्रू पैसा भी इन्होंने रेज करा है, तकरीबन सेवन पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट का कूपन के रेट पर इन्होंने पैसा रेज करा ज़रूर है। यहाँ पर अगर आप देखोगे इस कंपनी की तो देखिए कंपनी जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी में है, और एक नेगेटिव पॉइंट जो इस कंपनी का है वो यही है कि एनपीए का खतरा यहाँ पर हमेशा बना रहेगा। क्योंकि देखो अगर आप इसको आईआरएफसी से कंपेयर करते हो तो आईआरएफसी में ये चीज़ है कि वो जो लोन देती है वो गवर्नमेंट बॉडीज़ को लोन देती है, मतलब कि पैसा रिकवर फुल्ली हो जाता है। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ नहीं होगी। यहाँ पर ये जो लोन देगी वो छोटे-छोटे इंस्टीट्यूशंस को भी लोन देगी, छोटे-छोटे लोगों को भी लोन देगी, मतलब छोटी कंपनी जो है उसको लोन देने का काम होगा। और इसके चलते कहीं ना कहीं फ्यूचर में हो सकता है कि थोड़े बहुत एनपीए का खतरा बीच-बीच में रहेगा। यहाँ पर अभी जब इनका जब लिस्टिंग भी हुआ था तो उससे पहले भी एक बड़ा एनपीए सेटल करा था इन्होंने, ठीक है। और जहाँ तक वैल्यू, वॉल्यूम्स की बात करें तो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड भी हो रहे हैं शेयर, तकरीबन सत्तर लाख तक के शेयर यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं।
70 लाख तक के हो चुके हैं यहाँ पर ट्रेड। और कंपनी बुरी नहीं है, पहली चीज़ अच्छी कंपनी है ये। लेकिन देखो यार, बत्तीस रुपये का शेयर अगर आपको 104 पे मिल जाए, वो भी एक महीने के अंदर, डेढ़ महीने के अंदर, तो भैया फिर थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत होती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि लगातार ये भागता ही रहेगा, रुकेगा किसी लेवल पर। और मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मैं अभी भी कहूँगा, हाँ जब ये लिस्टिंग हुई थी तब मैंने कहा था कि पचास रुपये के आसपास इसकी जब लिस्ट हुआ था तभी मॉर्निंग में इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था और मैंने कहा था कि अभी भी मुझे ये महंगा नहीं लगता है, खरीदारी कर सकते हो यहाँ पर। लेकिन जैसे ही इसने सौ एक सौ दस रुपये का लेवल पार किया तब मैंने कहा था कि यहाँ से अब मौके नहीं बन रहे हैं बाइंग के, मुझे डबल डिजिट पे आने का मैं वेट करूँगा यहाँ पर। और अभी भी मेरा वही स्टेटमेंट रहेगा, मैं डबल डिजिट पर आने का वेट करूंगा। देखो बाजार अभी बहुत अच्छे मूड में है, हर कोई शेयर भागना शुरू करेगा, हर कोई शेयर दौड़ेगा अभी के टाइम पर। तो ऐसे में ये भी गिर नहीं रहा है, भाग नहीं रहा लेकिन गिर नहीं रहा है, यही बहुत बड़ी बात है। जब बाजार में करेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आएंगे तो सही, ठीक है, आएंगे तो सही करेक्शंस, तब ये डबल डिजिट पे जाएगा। यहाँ पर जो लेवल मुझे अच्छा लगता है बाइंग का वो सत्तर पचहत्तर का। काफ़ी लोग बोलेंगे कि कभी नहीं जाएगा, भूल जाओ, ठीक है ना जाए, लेकिन एक चीज़ ये है कि भैया हाई प्राइस में खरीदने का कोई पॉइंट नहीं बनता है, खा सके तब जब आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हो। और मैं हमेशा लॉन्ग टर्म की ही बात करूंगा, मैं यहाँ पर कोई इंट्राडे की बात करने नहीं आया हूँ। जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदारी करो। मेरे हिसाब से यहाँ पर मैं होल्ड करने की बात करूंगा, बाय करने की नहीं, खा सके इस लेवल पर। जहां तक बात करी जाए इस कंपनी में तो लगातार रेवेन्यू में बढ़ोतरी हुई है, प्रॉफिट्स भी इनके अच्छे खासे बड़े हैं प्रॉफिट इनके, और ये अच्छी बात है, देखो इनके मार्जिन भी अच्छे हैं। अगर आप यहाँ पर देखोगे लास्ट फाइनेंशियल ईयर में तो 3,480 करोड़ के रेवेन्यू में इस कंपनी ने तकरीबन 865 करोड़ का प्रॉफिट कमाया है, मतलब कि मार्जिन इनके अच्छे हैं। और जो सरकारी कंपनी अच्छा प्रॉफिट करती है वो डिविडेंड भी भर भर के देती है। और यहाँ पर भी मैं एक्सपेक्टेशन यही कर रहा हूँ कि अभी रीसेंट लिस्टिंग है तो डिविडेंड बहुत जल्दी देखने को मिलेगा और इस साल से शायद डिविडेंड पे आउट भी हो सकता है। नतीजे भी इनके बहुत जल्दी आने वाले हैं, 20 जनवरी को इनके रिजल्ट्स आने वाले हैं। आज 12 तारीख हो चुकी है, 8 दिन बचे हुए हैं, 8 दिन के बाद नंबर्स आएंगे और वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होंगे कि नंबर्स किस तरीके से आएंगे। देखो रिसेंट लिस्टिंग वाली कंपनियों के नतीजे डेफिनेटली देखना इंटरेस्टिंग रहता है, क्योंकि प्रीवियसली जब वो लोग लिस्ट करवाते तो नतीजे से मतलब अच्छे रिजल्ट जब आना शुरू हो जाते हैं तब वो लिस्टिंग करवा देते हैं, ठीक है। अब जब लिस्टिंग हो चुकी है तो देखना रहेगा कि भाई इनके नंबर्स कैसे आते हैं। और वैल्यूएशन की बात करिए तो देखो पहली चीज़ सस्ता तो नहीं है, ऑलमोस्ट 27 का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी 19 का है। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। और अगर आप इसके पीयर्स से कंपेयर करोगे तो भैया ये महंगे वैल्यूएशन के ऊपर तो बैठा ही है। आईआरएफसी का 22 का है यहाँ पर, आप देखिए यहाँ पर पी रेशियो।
पीएफसी का 8 का है, आरईसी का 10 का है, ये हाई वैल्यूएशन के ऊपर है। तो यहाँ पर एटलीस्ट मैं यही कहूँगा कि अगर ये गिरावट दिखाता है 75-80 के आसपास ज़्यादा है, तब जाके इसका पी रेशो थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो सकता है और तब जाके खरीदारी के थोड़े बहुत मौके वहाँ पर बन सकते हैं। तब इसका पी रेशो आप आईआरएफसी के आसपास का मान सकते हो। और जहाँ तक बात करिए शेयर होल्डिंग को लेकर, तो देखो यार ये रिसेंट शेयर होल्डिंग नहीं है, दिसंबर की है, सॉरी नवंबर की है। दिसंबर की देखना इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि लिस्टिंग के एक ही हफ्ते में शेयर ने तेज़ी दिखा दी थी पिछले ही महीने। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि 32-50 रुपये पर जिनकी बाइंग थी उन लोगों ने 120 पर जाने के बाद क्या करा है, प्रॉफिट लिया है या फिर मतलब बेच के निकले हैं या फिर बने रहे हैं। खास करके बड़े फंड हाउसेस जो बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखना इंटरेस्टिंग होगा। तो पहली चीज़ तो मैं ये कहूँगा कि एटलीस्ट 20 तारीख को इनके नंबर्स आ जाने दीजिए, तब तक इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ जाएगी। तो जब तक ये दोनों चीज़ नहीं आ जाती तब तक जल्दबाजी मत करना यहाँ पर खरीदारी के लिए। म्यूचुअल फंड की 3.94% की होल्डिंग है, 4.59 डोमेस्टिक की है, 3.95 एफआईएल्स की है। लेकिन अगेन मैं कह दूं ये आईपीओ वाले प्राइस की शेयर होल्डिंग पैटर्न है, ठीक है। अभी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जब 32-50 रुपए से शेयर बढ़ के 100 रुपए के ऊपर निकला तब ये फंड हाउसेस ने प्रॉफिट लिया था कि नहीं, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा यहाँ पर। और रिटेल और अदर्स के मिलाकर 12.52% की होल्डिंग है, जिनमें से ज़्यादातर क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर्स ही लेकर बैठे हैं 12.41%। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ IREDA के बारे में तो कंपनी ख़राब तो नहीं है, बस आप वैल्यूएशन के ऊपर हम बहस कर सकते हैं यार ये थोड़ा सा मुझे महंगा लग रहा है, वरना कंपनी ख़राब नहीं है। कंपनी लोन बांटने का काम कर रही है जो रिन्यूएबल सेक्टर में काम करने वाली कंपनियां हैं उनको, लेकिन ऐसा भी नहीं कि ये इकलौती कंपनी है, जी नहीं। सरकारी कंपनियां ही इनके कॉम्पिटिटर्स भी है, पीएफसी और आरईसी इनके कॉम्पिटिटर ही है, वो भी अभी स्पेस में घुस रहे हैं। तो ये कहना कि इनके पास एक एडवांटेज है ये जल्दबाजी होगी, क्योंकि बाकी सरकारी कंपनियां भी यहाँ पर लोन देने का काम करने वाली है आने वाले टाइम में। तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उसके बारे में भी आपको सोचना चाहिए। अगेन मैं कहूँगा कि जल्दबाजी मत करिएगा, अभी एटलीस्ट इनके 20 तारीख को नतीजे आ जाने दीजिए, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ जाने दीजिए कि तेज़ी में किसने फ़ायदा उठाया वो भी देखेंगे यहाँ पर, उसके बाद कोई डिसीजन लेंगे। अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि वेट एंड वॉच, दूर बैठो, तमाशा देखो। दौड़ते हुए मार्केट में दौड़ा नहीं है ये, ठीक है, ज-, जनवरी के भागते हुए मार्केट में ये दौड़ा नहीं है। तो एटलीस्ट मैं यहाँ पर जब गिरावट वाला मोड आएगा तो मैं एक्सपेक्टेशन तो कर रहा हूँ कि शायद थोड़ा बहुत ही सही लेकिन करेक्शन देखने को मिलेगा उस टाइम पर। तो यही मैं कहूँगा, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IREDA के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.